सर्दियों की जान methi ke paraathe. आज मैं आप सबके साथ एक ऐसा तरीका शेयर करने वाली हूँ methi ke paraathe बनाने का, जिससे कि आपके methi ke paraathe तीन दिन तक भी एकदम खस्ता, नरम, मुलायम बने रहेंगे। तो recipe अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर अभी नए हैं तो प्लीज़ अभी जाके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पे करना बिल्कुल ना भूलिएगा मेरी इसी तरह की न्यू लेटेस्ट वीडियो अपडेट के लिए। चलिए देख लेते हैं कैसे बनेंगे खस्ता methi ke paraathe. तो methi ke paraathe बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक गड्डी मेथी को इस तरह से सिर्फ पत्ते पत्ते इसके तोड़ लिए हैं। डंठल होते हैं मोटे वाले, वो आपको बिल्कुल भी नहीं तोड़ना है, सिर्फ पत्ते पत्ते ही तोड़ लेने हैं और इसे बारीक बारीक कट कर लेना है आपको। ये देखिए इस तरह से। तो यहाँ पे मैंने बारीक बारीक इस मेथी को कट कर लिया है और अब इसे दो तीन बार अच्छी तरह से धो लेना है और धो के जो उसका एक्स्ट्रा पानी होता है वो आपको निकाल देना है और इसे हम साइड में रख देते हैं। चलिए अब आटा लगाने की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक परात लिया है, आप कोई भी बर्तन ले सकते हैं और इसमें ऐड कर रही हूँ मैं एक कप ये है आटा। मैं अभी एक कप आटे का बना रही हूँ सिर्फ paratha, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और साथ ही मैं ऐड कर रही हूँ मैं यहाँ पे ढाई चम्मच ये है बेसन। बेसन से हमारे methi ke paraathe एकदम सॉफ्ट नरम बनते हैं। और साथ ही मैं ऐड कर रही हूँ यह है मेथी जो हमने धो के रखी हुई थी। साथ ही मैं ऐड किया है हींग। हींग आपको अच्छी वाली ऐड करनी है, हींग का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है इस पराठे में। साथ ही मैं ऐड करेंगे लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट। तो मैंने यहाँ पे चार से पाँच लहसुन की कलियाँ ली थी और चार से पाँच हरी मिर्च को पीस लिया था। और साथ ही मैं ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि हमने हरी मिर्च का भी यूज़ किया है। साथ ही मैं ऐड करेंगे आधे चम्मच हल्दी पाउडर, इससे हमारे पराठे में बहुत ही अच्छा कलर आएगा। साथ ही मैं ऐड करेंगे आधे छोटे चम्मच यह है जीरा और एक चम्मच ऐड करेंगे धनिया पाउडर। और यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ यह है दूध की जो मलाई होती है ना ऊपर की, वो ऐड कर रही हूँ। इससे हमारे पराठे बहुत ही ज़्यादा खस्ता बनेंगे। तो दो से तीन चम्मच हमने इसमें मलाई ऐड किए हैं और सारी चीज़ों को एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे तो हमें चलेगा पर हमें पानी इसमें कितना ऐड करना है। तो अच्छी तरह से पहले इसे मिक्स कर लीजिए सारी चीज़ों को। तो ये देखिए सारी चीज़ों को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब इसमें हल्का हल्का पानी ऐड करके जैसा आप रोटी के लिए आटा लगाते हैं वैसे ही आपको इस आटे को भी लगा लेना है। हल्का हल्का पानी ऐड कीजिएगा, एक बार में आपको ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है वरना आपका ये आटा गीला हो जाएगा और आपके पराठे अच्छी तरह से बन नहीं पाएंगे। तो हल्का हल्का पानी इसमें ऐड करते जाएंगे और इसका एक अच्छा सा डो लगा के रेडी कर लेंगे।
तो ये देखिए मैंने डो अच्छी तरह से लगा के रेडी कर लिया है। और ये देखिए बिल्कुल रोटी जैसे आटा लगाते हैं रोटी का आप, बिल्कुल सेम वैसे ही आपको इसे लगाना है। और आटा लगाने के बाद आपको हैंड वॉश कर लेना है और हाथों पे अच्छी तरह से ऑयल लगा लीजिए और आटे के ऊपर भी आपको इस तरह से ऑयल को लगा लेना है। और इसे आप ढक के आपको 15 से 20 मिनट के लिए साइड में छोड़ देना है। 15 से 20 मिनट बाद हम इसके पराठे बनाएंगे। तो ये देखिए 15 से 20 मिनट हमारे पूरे हो चुके हैं और ये देखिए आटा भी हमारा अच्छी तरह से सेट हो चुका है। तो चलिए अब पराठे बनाना शुरू कर लेते हैं। तो इस तरह से हम छोटा सा पेड़ा इसका निकाल लेंगे और इसे इस तरह से गोल कर लेंगे। चलिए अब बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक चॉपिंग बोर्ड लिया है, इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटे को डस्ट कर लेंगे इस तरह से और इसके ऊपर वही पेड़े को रख देंगे जो हमने अभी बनाया था। और अब इस पराठे को आपको एकदम बड़ा सा बेल लेना है। जैसा आप paratha बनाते हैं उससे हल्का सा बड़ा सा बेल लेना है। चलिए मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए इतना बड़ा सा आपको इसको बेल लेना है। और अब इसमें लगाएंगे हम, ये देखिए आप चाहे तो यहाँ पे घी का भी यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल लगा रही हूँ। रिफाइंड ऑयल को इस तरह से हम अच्छे से ग्रीस कर लेंगे, अच्छी तरह से लगा लीजिएगा। और ये देखिए इस तरह से हमें फोल्ड करना है। ये देखिए तीन तरफ से हमें इस तरह से फोल्ड कर लेना है और बिल्कुल अच्छी तरह से हमें चिपका देना है। तो ये देखिए इस तरह से आपको कर लेना है। और अब इसके ऊपर हम थोड़े से सूखे आटे को डस्ट करेंगे और हल्का हल्का सा हमें इसको बड़ा कर देना है। हल्का हल्का सा बड़ा करना है, पहले से ये काफ़ी बड़ा है, ज़्यादा आपको बड़ा बिल्कुल भी नहीं करना है। ये देखिए इसको हल्का हल्का सा आपको बड़ा कर लेना है। तो ये लीजिए हमारा paratha एकदम बन के बिल्कुल तैयार है बिल के। तो चलिए अब इसको सेक लेते हैं। ये देखिए हल्के हाथों से आपको उठाना है और चलिए इसको सेक लेते हैं। तो तवा मैंने यहाँ पे गैस पे चढ़ाया हुआ है, गैस को ऑन कर दिया है। इसके ऊपर आपको पराठे को ऐड कर देना है और जब ये नीचे से हल्का हल्का सा पक जाए तो इसे पलट लेना है आपको। और इसके ऊपर भी आप चाहे तो घी या ऑयल जो भी आप लगाना चाहे इसके ऊपर अच्छी तरह से लगा लीजिए। और आपकी मर्ज़ी है आपको इसे क्रिस्पी सेकना है या फिर नरम सेकना है। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा क्रिस्पी सेक रही हूँ इसे। इसे खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। देखिए अच्छी तरह से मैंने ऑयल लगा दिया है और इसे आपको बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरह से सेक लेना है। तो ये देखिए पराठे का कलर कितना अच्छा आया हुआ है। तो ये हमारा paratha बन के बिल्कुल रेडी है। तो चलिए इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। इसी तरह से आपको सारे पराठे बना के रेडी कर लेने हैं। तो ये लीजिए हमारे सारे पराठे बन के बिल्कुल रेडी है और आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा टेस्टी लग रहे हैं ये पराठे। आप इस तरह से स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें ऐड कीजिएगा तो आपके पराठे भी इसी तरह से सॉफ्ट, नरम, और क्रिस्पी बनेंगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये पराठे बनते हैं, तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। recipe अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पे अभी नए हैं तो प्लीज़ अभी जाके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पे करना बिल्कुल ना भूलिएगा मेरी इसी तरह की न्यू लेटेस्ट वीडियो अपडेट के लिए। तो मैं मिलती हूँ आपसे एक और नई वीडियो के, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.